ब्रॉक लेस्टनर का अगला रोरी टर्न हुआ कनफर्म एएव की टीवी डील हुई रवील दर रॉक की वापसी हो रही है पक्की साथ ही साथ दा क्लब को भेजा जा सकता है एनेक्स्टी के अंदर नमस्कार दोस्तो मिरा नाविक गौरव आप देखरें डिवी ए हिंदी गॉसिप डिवलू एज जी तो दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर हम चार बड़ी खबरे कवर करेंगे और होप करता हूं कि आप इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा सबसे पहले बात के लेते हैं All Elite Wrestling याने की AEW की तो AEW भी दोस्तो अब आपको Raw और Smadown की तरह weekly basis पर देखने को मिला करेगा और TV डील होच के reveal दरसल 2 October को हर भुदवार ये TNT Network के उपर देखने को मिला करेगा और इसका नाम मैंने आपको एक से दो महीने पहले बता दिया था और date भी बता दी थी कि इसका नाम रहेगा Wednesday Night Dynamite और ये आपको देखने को मिलेगा TNT पर अब आप बोलेंगे TNT हमारे कहां आता है तो इंडिया में दोस्तो एक कहीं नहीं आता है इंडिया में आने में इसे काफी समय लगेगा लेकिन हाँ आपको YouTube के उपर इसकी highlights देखने क हो चुके confirm आप जानते हैं Brock Lesnar एकलोते ऐसे WWE Champion या फिर Universal Champion रहे हैं जिनके दोस्तो हर हफ़ते रिटर्न डिसकस होते हैं क्योंकि वो आते ही नहीं है लेकिन अब दो डेट हो चुके confirm और पहली डेट है दोस्तो 29 जुलाई की 29 जुलाई की डेट रहने वाली है यानि कि अगली Monday Night Raw के अंदर हम देखने को मिलेंगे और ये Raw होगी दोस्तो वेरी जुल एरीना में वहीं बात की जाए इससे अगली डेट की तो वो रहने वाली है Summer Slam से पहले की आखरी Raw यानि कि उससे अगली Raw यानि कि दोस्तो आपकी 5 अगस्त की Raw और वहाँ भी दोस्तों वो हमें देख मचाने वाले हैं लेकिन अब हम चलते हैं आज के अपनी तीसरी बड़ी खबर के उपर और तीसरी बड़ी खबर जोड़ी हुई है OC यानि कि The Club से The Club का नाम चेंज हो चुका अगर आप नहीं जानते हैं अब इन्हें OC कहकर पुकारा जा रहा है OC दोस्तों अब NXT के अंदर देखने को मिल सकते हैं की खबर यह है कि WWE के पास इस टीम के लिए कोई भी प्लांस नहीं है आप जानते हैं इन तीनों का स्टेबल बना हुआ है इसे दोस्तों कई लोग बुलिट टलब भी कहते हैं कई लोग क्लब भी कहते हैं हम इसे OC कहेंगे आज से तो ये दोस्तो NXT में इसलिए जा सकता है क्योंकि Rico Shape एक खबर ये है कि उनके Elbow में Infection आज चुका है और इसी के चलते BT Raw के अंदर हमें देखने को मिला था कि AJ Styles vs Seth Rollins मैच बनाया गया हाला कि वो वहाँ DX की वज़ा से नस्ता नाबूत हो गया लेकिन दोस्तो अब एक इमेंट के लिए यानि कि आप रखके चल सकते हैं एक दो हफते के लिए WWE OC को भेज सकता है NXT के अंदर बट ये सब तो दोस्तो future की बाते हैं अभी कुछ भी confirm नहीं है चलते है confirmed news के उपर वाइस वो जोड़ी हुई है Brahma Bull The Rock से तो The Rock पर दोस्तो इससे पहले मैं आपको अपडेट ला कर दी थी कि WWE उन्हें अप्रोच कर रहा है कि वो स्मैडाउन लाइव में लोटे और कौन से स्मैडाउन लाइव जो की आएगी October के अंदर October में दोस्तो दो बड़े event होंगे आप अगर इस वीडियो को पूरा देख रहे हैं तो आप जान चुके होंगे कौन कौन से होंगे पहला रहेगा AEW का टेलिविजन के उपर आना जो की होगा 2 October को दूसरा रहेगा स्मैडाउन लाइव का Fox Network पर जाना जो की होगा 4 October को तो इसी से रिलेटेड वो चाहते हैं कि The Rock Fox Network पर जाने वाली स्मैडाउन लाइव में आए ताकि उसे बड़ा बनाया जा सके और इसी से रिलेटेड आप बहुत सी नियूजे जानते हैं कि वहाँ The Rock के अलावा Brock भी हो सकते हैं Sina भी हो सकते हैं Undertaker हो सकते हैं डेव बाटिस्ता भी हो सकते हैं लेकिन दोस्तों The Rock को हाले में जो WWE ने अप्रोच किया है खबर ये है कि काफी positive sign आ रहे हैं The Rock के तरफ से परहां The Rock ने अभी तक कुछ commitment नहीं किया ये भी सच है लेकिन आप रखके चल सकते हैं The Rock हमें वहां देखने को मिलेंगे क्योंकि ये काफी बड़ी चीज होने जारी है Raw reunion की तरह कोई छोटी मोटी चीज नहीं होगी अगर दोस्तों WWE को जिन्दा रहना है इस battle में जो कि AEW को साथ चल रही है उन्हें अपने sport को यानि कि अपने जो entertainment based show जो कहते हैं उसे थोड़ा सा brutal बनाना पड़ेगा अभी तक दोस्तों इसे बहुत कम adult लोग देखते आ रहे हैं लेकिन Fox Network वाले चाहते हैं कि WWE इसे बड़ो को देखने की चीज बनाए तो दरौक इसके लिए समय जरूर निकालेंगे और आपको देखने को मलेंगे तो काफी huge चीज होगी इस चैनल के उपर भी कुछ huge होने जा रहा है तो इंतजार करते जिए पर दोस्तों आज की वीडियो इतनी इस थी अज तक के लिए इतना ही भरवद शबहर